नमस्कार, Pradeep Kaushik, motivational trainer and speaker, आप सब लोगों का आपके अपने चैनल Ek Safar Mere Saath में दिल से स्वागत करता हूं। छोटी सोच और मोच आदमी को आगे नहीं बढ़ने देती, इसलिए अपनी सोच को ऊंची रखिए तो आप हमेशा कामयाब रहोगे। कभी-कभी जो 16 साल का बच्चा होता है उसकी सोच 90 साल पुरानी होती है, और कभी-कभी कोई 90 साल का होता है उसकी सोच यंग होती है। तो ये सोच का फ़र्क होता है, जैसा आप सोचोगे वैसा ही आपको मिलेगा। चलिए, आज मैं आप सब लोगों के जितने भी डाउट हैं उन सबको लेकर आया हूँ। सबसे पहले आपके यहाँ डाउट है कि सर लॉकडाउन के बाद में K V S, D S S B और बाकी जो पोस्टें हैं वो आएंगी कि नहीं आएंगी। मैं ये कह रहा हूँ कि 100% आएंगी, आप चिंता ना करें। लॉकडाउन जैसे ही हटेगा आपको उसके एक दो महीने बाद अच्छी से अच्छी वैकेंसी देखने को मिल सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो आप अपना दिल छोटा ना करें और स्टडी करते रहें, आपकी स्टडी ही आपको उस मुकाम पर पहुंचाएगी। तो बिल्कुल आएंगी, तो आप बिल्कुल टेंशन ना करें। थोड़ी लेट हो सकती हैं लेकिन आएगी ज़रूर। अब बात करते हैं कि सर जो ये ऑनगोइंग प्रोसेस चला हुआ है डी ट्रिपल एस बी और जो भी भर्तियां हैं ये कंप्लीट होंगी कि नहीं होंगी, कैंसिल तो नहीं हो जाएंगी। देखिए, इसके बारे में भी मैं आपको बता दूं, कैंसिल कुछ नहीं होगा, लेट हो सकता है लेकिन कैंसिल के चांस कम है। गवर्नमेंट ने पहले ही अनाउंसमेंट किया है कि कभी कोई किसी की नौकरी से नहीं निकालेगा, तो गवर्नमेंट ही क्यों अपनी नौकरी जो चली हुई है उनको ख़त्म करेगी। अगर कोई एक्सट्रीम इमरजेंसी नहीं हुई या कोई ऐसी बात नहीं हुई तो कह नहीं सकते, अदरवाइज़ जो आपका ऑनगोइंग प्रोसेस है ये पूरा होगा, कंप्लीट होगा। जो जहाँ से रुका हुआ है वो लॉकडाउन के बाद में वहाँ से आगे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो टेंशन ना लें। ये ज़रूरी है कि देश में मंदी है और बहुत का ऐसे कारण हैं जिससे हमारी जो स्लो है चलने की गति बहुत स्लो है और वो बढ़ेगी तभी तब लॉकडाउन हमारा हटेगा और रोज़मर्रा की ज़िंदगी तेज़ी से बढ़ना शुरू होगी। तभी हमारे जितने भी व्यापार हैं, जितने भी हमारे नौकरी पेशे वाले हैं, उनकी जो गति है वो तभी बढ़ेगी। अच्छा, फिर बोल रहे हैं बच्चे कि सर वेटिंग लिस्ट का क्या होगा। देखिए, वेटिंग लिस्ट भी इसी प्रोसेस में आती है। जो ये आपका ऑनगोइंग प्रोसेस चला हुआ है रिक्रूटमेंट का, वेटिंग लिस्ट भी उसी का एक पार्ट है। तो जब वो होगा तो वो भी होगा, तो इसका कोई औचित्य नहीं है कि ये होगा कि नहीं होगा। जैसे ही आपको ये प्रतीत होगा कि लॉकडाउन हट चुका है और ज़िंदगी नॉर्मल होनी शुरू हो गई है, तो आपके जितने भी वर्क हैं वो सब नॉर्मल होते चले जाएंगे। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, ये केवल सोच का फ़र्क है और एटीट्यूड का फ़र्क है कि कौन कैसे सोचता है, कैसे बिहेव करता है, कैसे रिएक्ट करता है। इसी रिएक्शन पर मैं बताऊंगा। कल मैंने सुबह मॉर्निंग में इतनी अच्छी वीडियो बनाई, उसमें कोई भी नेगेटिव पॉइंट या कोई भी ऐसा नहीं था कोई चीज़ कि जिससे आप डिसअपॉइंट हो। लेकिन एक सोच का फ़र्क है, उसमें एक बंदा या बंदी, मैं नहीं बताऊंगा ना नाम बताऊंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो डिस्करेज हो या उसका नाम आए, क्योंकि उन्होंने जो मेरे व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज भेजे वो बहुत ही दुख भरे थे मेरे लिए। तो यानी कि बिना वीडियो देखे हुए ही प्रिडिक्ट, सी प्रिडिक्ट, दोनों हो सकता है, he she predict that I am spreading rumours and negative things. जो उनका चैट का भाव था वो यह था। तो जब तक आप किसी चीज़ को नहीं पढ़ोगे, उसका एनालाइज नहीं करोगे, अपने मन मुताबिक डिसीजन दे दोगे। क्या है ना, इंडिया में सभी जज, सभी जज बने हुए हैं, वकील कोई नहीं है, सीधा जज हैं। बस फरमान सुना दिया कि यस आप गलत हो, आपको जेल। तो सब जज हैं यहाँ पर। तो आपके जो कमेंट्स में यही आ रहा है बार बार, एक बच्चों का एज का आ रहा है कि सर एज घटी है या बढ़ी हुई है, तीस है या बत्तीस है। एज के बारे में यही कहूँगा कि जब तक आपका एडवर्टाइजमेंट न आ जाए या जो एडवर्टाइजमेंट दिया हुआ है एज वही है, क्योंकि अभी इसमें अमेंडमेंट चले चल रहे हैं एज में, जैसे लाइब्रेरियन की कम होकर आई थी, तो इसमें हम नहीं बोल सकते कितनी एज होगी जब तक एडवर्टाइजमेंट न आ जाए। तो एज का हम कंफर्म तभी कर सकते हैं जब जब आपकी एडवर्टाइजमेंट आ जाएगी। तो आप सब लोग खुश रहें, घर रहें और अपने जो माता पिता हैं उनका ध्यान रखें और खुश रहें। पहली बात तो ये है कि हमेशा खुश रहें, पेशेंस रखें और अपने जीवन को आगे बढ़ाएं और आगे आने वाले समय में भी ऐसा ही अपना एटीट्यूड रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, सोच को अच्छी रखें। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।